नमस्कार दोस्तों, F&O transactions and tax audit के संदर्भ में मार्केट में कुछ भ्रांतियाँ हैं। मुझे लगा क्यों ना इन भ्रांतियों को और दूर किया जाए, तो उसी संदर्भ में आज का ये topic F&O transactions and tax audit आपकी सेवा में समर्पित कर रहा हूं। आज की इस वीडियो में दोस्तों तीन महत्वपूर्ण प्रश्नों का उत्तर जानने का कोशिश करेंगे। पहला, what is the threshold limit for tax audit in F&O transactions? Whether loss or lower income in F&O transactions require a tax audit, and how to prepare profit and loss account for F&O transactions. तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला प्रश्न, what is the threshold limit for tax audit in F&O transactions? एक करोड़ और पांच करोड़। ये क्वेश्चन क्यों सर? क्योंकि मुझसे बहुत सारे लोग ये भी क्वेश्चन पूछते हैं कि भाटिया जी आप दो करोड़ रुपए की लिमिट पर क्यों नहीं बात करते? मेरा सिंपल सा मानना है सर, मैं टाइम एंड अगेन इस बात को पहले भी अपनी वीडियोस में रिपीट करता गया हूं कि मेरी ओपिनियन में sir F&O transaction section 44 AD के लिए एलिजिबल नहीं है। ये मेरी ओपिनियन है। दूसरी बात, बाय डिफॉल्ट टैक्स ऑडिट की थ्रेशोल्ड लिमिट अगर मैं असेसमेंट ईयर 2020-2021 की बात करता हूं दोस्तों, तो वो है एक करोड़ प्लस। एक करोड़ प्लस पर हमें टैक्स ऑडिट करानी है। लेकिन इसी असेसमेंट ईयर से सर भारत सरकार ने एक नई लिमिट लागू करी और ये बोला कि अगर आपका टोटल पेमेंट और टोटल रिसीट उसका पांच परसेंट से ज्यादा कैश रिसीट और कैश पेमेंट नहीं है, तो ऐसी परिस्थिति में आप पांच करोड़ रुपए तक के टर्नओवर पर भी ऑडिट कराने के लिए लाइबल नहीं है। तो अगर मैं ये मान लूं सर कि F&O transaction business transaction है और क्योंकि ये F&O ट्रांजैक्शन सर किसी स्टॉक ब्रोकर के थ्रू ही होते हैं, तो स्टॉक ब्रोकर के थ्रू हुए ट्रांजैक्शन में तो सर सारा ट्रांजैक्शन ऑलमोस्ट चेक से ही हो रहा है, आरटीजीएस एनईएफटी मोड में हो रहा है, तो आप पांच करोड़ रुपए की लिमिट को एंजॉय कर सकते हैं। हाँ, अगर आपने F&O करने के लिए खाते में कैश डिपॉजिट कराया है, which is a very something, लेकिन अगर मान लीजिए आपने कैश डिपॉजिट कराया है, तो अगर वो cash deposit sir total deposit जो आपने इस पर्टिकुलर मार्केट में लगाया उसका जो टर्नओवर है उसके पांच परसेंट से ज्यादा है सर, तो ऐसी परिस्थिति में आप एक करोड़ प्लस पर ऑडिट कराने के लिए लाइबल हैं। तो ये मेरी यहां पर स्पष्ट ओपिनियन मुझे लगता है सर आपके लिए किसी प्रकार से फ्रूटफुल रह सकती है। ये अगला प्रश्न दोस्तों और भी महत्वपूर्ण है, वेदर लॉस और lower income in F&O transaction requires a tax audit. तो मैं आपके सामने अगर ऐसा एग्जांपल रखूं सर, मान लीजिए फॉर एन एग्जांपल मेरा F&O ट्रांजैक्शन का टर्नओवर से फॉर एग्जांपल मात्र 80 लाख रुपीस है और मैं रियल में केवल इस 80 लाख रुपीस पर थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड रुपीस ही कमा पाया हूं। या दूसरा ट्रांजैक्शन ले लीजिए, 60 लाख रुपीस का मेरा टर्नओवर है और एक्चुअल में मैं 6 लाख रुपए के लॉसेस पर खड़ा हूं।
इन दोनों ही परिस्थिति में क्या मुझे टैक्स ऑडिट कराने की आवश्यकता है क्या? मेरा सिंपल सा मानना है सर, ना तो मुझे यहां टैक्स ऑडिट करानी है और ना ही मुझे यहां टैक्स ऑडिट करानी है। तो आपका नेचुरली पॉइंट होगा भाटिया जी ऐसा क्यों बोल रहे हो? देखिए, जब मैं आपको पहले ही बोल चुका हूं सर कि 44 एडी में ये पर्टिकुलर बिजनेस कवर नहीं हो रहा, पहली बात। दूसरी बात दोस्तों, F&O ट्रांजैक्शन में दूध का दूध पानी का पानी टेक्निक चलती है, यानी प्रॉफिट या लॉस जो भी है नेट नेट में रिपोर्टेबल है और कहीं पर भी सेक्शन 44 ए बी इस तरीके की परिस्थिति में टैक्स ऑडिट की व्यवस्था नहीं करती। तो मेरी इंटरप्रिटेशन दोस्तों असेसमेंट ईयर 2020-2021 के लिए आप अडॉप्ट कर सकते हैं कि अगर F&O ट्रांजैक्शन में आप 6% या 8% से लोअर प्रॉफिट रिपोर्ट करते हैं या आपके पास में लॉसेज है और आपका टर्नओवर 1 करोड़ या 5 करोड़ जैसा मैंने पहले डिस्कशन किया उस लेवल से ऊपर नहीं है, तो मेरी बड़ी स्पष्ट राय है सर कि ऑडिट कराने की आवश्यकता, टैक्स ऑडिट कराने की आवश्यकता जनरली नहीं है। बड़ा ही महत्वपूर्ण प्रश्न है sir, how to prepare profit and loss account for F&O transactions. तो मैं तो सर बड़े सिंपल तरीके से F&O ट्रांजैक्शन का प्रॉफिट एंड लॉस बनाने पर बल देता हूं। आपको मान लीजिए फॉर एग्जांपल प्रॉफिट आया ऑप्शन से, तो आप यहां पर लिख दीजिए साहब कि मेरे को प्रॉफिट फ्रॉम ऑप्शन ट्रांजैक्शन आया। आपको मान लीजिए लॉस हो गया फ्यूचर ट्रांजैक्शन से, तो आप यहां पर फ्यूचर ट्रांजैक्शन का लॉस लिख दीजिए। आपने किसी प्रकार की ब्रोकरेज पे करी तो आप अपना ब्रोकरेज लिख दीजिए। इसी प्रकार से सर आपने मान लीजिए किसी प्रकार का इंटरेस्ट का पेमेंट किया बोरोड फंड पर, वो पे कर दीजिए। आपने किसी को कंसल्टेंसी का पेमेंट किया क्योंकि वो व्यक्ति आपको टिप्स देता है, आप वो खर्चे क्लेम कर लीजिए। ये नेट प्रॉफिट या नेट लॉस जो आपके पास में आएगा, प्रॉफिट इधर लॉस इधर, वो आपको अपनी रिटर्न में एक चार्टर्ड अकाउंटेंट की कंसल्टेंसी के थ्रू भर देना है। आइडियली ITR 3 सर इन सब परिस्थितियों में भरा जाएगा और आपको ITR 3 भरते हुए अपनी रिटर्न को फाइनली कंक्लूड करना चाहिए। मैं आशा करता हूं सर ये वीडियो और इसमें उठाए गए प्रश्न निश्चित रूप से आपके लिए लाभप्रद रहेंगे और यदि आपकी कोई क्वेरीज हो तो आप मुझे लिख सकते हैं, मैं उनका उत्तर देने का भरसक प्रयास करूंगा। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।